नमस्कार, मैं हूं विजय और आप देखना शुरू कर चुके हैं the Khabardar News. प्रधानमंत्री आवास योजना के नाम पर ग्राम प्रधान ने ग्रामीणों को ठगा। यह मामला उत्तर प्रदेश के जालौन जिले के गोहान थाना क्षेत्र पृथ्वीपुरा गांव का है, जहां पर पीड़ित रामसिया पत्नी शिवराम के नाम से आवास स्वीकृत हुआ था, जो कि इंटरनेट पर भी उपलब्ध है। लेकिन प्रधानमंत्री आवास योजना से मिल रहा यह आवास रामसिया को न मिलकर कडोरे नाम के व्यक्ति को दे दिया गया। पीड़ित ने बताया कि प्रधान अरुण ने बीस हजार रुपए आवास दिलाने के नाम पर पीड़ित से लिए थे, लेकिन आवास कडोरे नाम के दूसरे व्यक्ति को स्वीकृत कर दिया गया। इसकी शिकायत मुख्य विकास अधिकारी और खंड विकास अधिकारी सचिव से भी की गई, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। पीड़ित परिवार अभी भी झोपड़ी में ही रहता है। लोगों का कहना है कि भ्रष्टाचार दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। जो सुविधाएं सरकार द्वारा गरीबों को दी जा रही हैं, वह सुविधाएं गरीबों को नहीं मिल रही हैं। लोगों का कहना है कि सरपंच और सचिव मिलकर रिश्वत लेकर अपात्र व्यक्तियों को इन सरकारी योजनाओं का लाभ दे रहे हैं। इस ग्राम पंचायत के लोगों ने यह भी शिकायत की कि इस गांव के प्रधान ने सड़क भी दुरुस्त नहीं करवाया है, जिससे बारिश का पानी रास्ते में आ जाता है और लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इससे ज़्यादा जानकारी के लिए आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश से हमारे रिपोर्टर विकास रावत की यह रिपोर्ट। बने रहिए the Khabardar News के साथ। नमस्कार।
क्या नाम है दादी आपका?
राम
राम सिया
रामसिया। और किसके नाम कॉलोनी आई थी ये जो ले रखे हैं भैया?
ये राम
राम
शिवराम कौन है?
शिव राम राम से
हमारे पति का हाँ।
पति के नाम। कितने दिन पहले आई थी?
अठारह में अठारह में आई दो हज़ार अठारह में।
अठारह जाने का आई थी दो हज़ार।
2018 में।
हाँ।
अब वो किसको दे दी गई है?
दे दई राम सिया कड़ोरे को।
वे राम सिया दिया कड़ोरे को
रामसिया कड़ोरे को।
हाँ।
अच्छा, आपके नाम आमंत्रित हुई थी और दूसरे को दे दिया गया।
दूसरे दे दिया।
हाँ दे दे।
अच्छा जी आपका नाम क्या भैया?
जनराय
जय नारायण।
जैन नारायण। क्या समस्या है आप ये कॉलोनी का दिखा रहे हैं?
ये साहब हमको कॉलोनी हमारी है हमको मिलना चाहिए।
आपके नाम कॉलोनी आई थी?
नहीं माता जी के।
माता जी के नाम। ये किसको दे दी गई?
ये राम सिया कड़ोरे को।
रामसिया कड़ोरे कहाँ रहते हैं?
उधर गाँव मोहल्ला में।
हम्म, उनकी निकल आई कॉलोनी?
उनकी बन गई
अरे कॉलोनी कंप्लीट हो चुकी बन
अच्छा अभी प्रधान को आप बता रहे थे क्या हुआ था?
बीस हज़ार रुपया।
कितने?
बीस हज़ार।
बीस हज़ार रुपया दिए।
कब दिया था?
तो वहीं जाए
ये अठारह में दिए थे हमने प्रधान को।
किसको दिए थे?
बिनैया जाए फिर।
क्या नाम है?
प्रधान का?
हम्म।
हंसू और अरुण।
अरुण को दिए थे बीस हज़ार रुपये।
हाँ।